मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं Study Commerce. और आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं personality के बारे में कि personality क्या है और उसके क्या-क्या फीचर्स हो सकते हैं और काइंड्स ऑफ पर्सनालिटीज़। तो सबसे पहले शुरू करते हैं personality. देखिए personality, व्यक्तित्व, व्यक्तित्व क्या है? जैसे आप किसी भी बड़े स्टार या किसी भी बड़े लीडर के बारे में अगर सोचें, फॉर एग्जांपल अगर हम ऋतिक रोशन के बारे में बात कर रहे हैं तो ऋतिक के personality को देख के आपको क्या लगता है? जैसे आप कहेंगे कि वो अच्छा डांसर है, अच्छा एक्टर है, गुड लुक्स है, अच्छी बॉडी है। या नरेंद्र मोदी को देख के आप क्या कहेंगे? जैसे वो अच्छे वक्ता है और काफ़ी अच्छे तरीके से बात करते हैं, अच्छी ड्रेसिंग है और अच्छा नॉलेज है। तो personality कोई एक चीज़ नहीं होती, personality किसी भी व्यक्ति का कैरेक्टरिस्टिक्स होता है, विशेषताएं होती हैं जो ओवरऑल मेजरेबल ट्रेट्स होती हैं, यानी उनको हम मेज़र कर सकते हैं, पहचान सकते हैं कि वो क्या-क्या है। जैसे यहाँ पे हम फिगर पे देख सकते हैं कि यहाँ पे फिगर में हमको एक स्कॉलर नज़र आ रहा है, तो इसकी personality कैसी है? स्कॉलर वाली, यानी वो काफ़ी पढ़ा लिखा तेज़ है। और यहाँ पे ये जो फिगर है वो ये दिखा रहा है कि ये चोर है, इसकी personality चोर ऐसी। तो personality क्या है? पूरे कैरेक्टरिस्टिक्स का टोटल है। लिखा है personality is the total of persons outer appearance, यानी कि personality क्या होता है? किसी भी पर्सन की आउटर अपीयरेंस होता है, उसका इनर अपीयरेंस हो सकता है या आउटर मेजरेबल ट्रेट्स हो सकता है। जिस तरीके से वो इंटरेक्ट करता है, जो भी व्यक्ति जिस तरीके से इंटरेक्ट करता है अलग-अलग लोगों से अलग-अलग सिचुएशन में, उसको ही क्या हम personality कहते हैं। अब स्टार्टिंग में आते हैं कि personality टर्म आया कहाँ से। Personality एक लैटिन वर्ड है जो कि है परसोनर, सोनार, इसका मतलब है टू स्पीक थ्रू। प्राचीन रोम और ग्रीस में उस समय में जो एक्टर एक्टिंग करते थे वो अपने फेस पे एक मास्क पहनते थे, अपने फेस पे एक मास्क पहनते थे ताकि वे ऑडियंस को प्रभावित कर सके किसी पर्टिकुलर कैरेक्टर को निभाते समय, ताकि वह जीवंत लगे या रियल लगे। तो personality का मतलब क्या है? Outer appearance through which one try one tries to speak और इन्फ्लुएंस अदर। ठीक है, इसी तरीके से ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने ये कहा है कि जो personality है वो एक अलग विशेषता है, यानी हर व्यक्ति के अंदर अलग-अलग विशेषताएं होती हैं और उसी को हम कंबाइंड रूप में क्या कहते हैं? Personality कहते हैं। आइए फीचर्स ऑफ personality में आते हैं। तो सबसे पहले फीचर्स ये दिया गया है कि कुछ personality के जो फीचर्स होते हैं वो सभी में पाए जाते हैं, जैसे अगर कोई लंबा है तो वो बहुत सारे लंबे होंगे, या कोई अच्छा वक्ता है तो बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो बहुत अच्छा वक्ता होंगे या ज़्यादा अच्छा बोलते होंगे। कुछ personality के जो फीचर्स होते हैं वो कुछ ही लोगों में पाए जाते हैं, जैसे एग्रेसिव, सभी एग्रेसिव नहीं हो सकते, जैसे विराट कोहली या डोनाल्ड ट्रंप, ये लोग क्या है, एग्रेसिव personality के लोग हैं। और कुछ यूनिक, यूनिक फीचर हो सकता है personality में जो कुछ ही लोग के पास, या आप कहें कि कुछ पर्टिकुलर व्यक्ति होते हैं उन्हीं के पास हो सकता है। जैसे मिस्टर कूल महेंद्र सिंह धोनी, वो क्या है, उनकी जो personality है वो अलग है, कुछ यूनिक है। तो नेक्स्ट दिया गया है कि personality को पता करने के लिए हमको क्या करना होगा, ऑब्जर्व करना होगा प्रति मिनट या कुछ समय के लिए, ताकि हम personality को अच्छे तरीके से समझ पाए कि personality है क्या। Personality गॉड गिफ्टेड भी हो सकती है, जिसको हम बोलते हैं हेरिडिटी। हेरिडिटी का मतलब क्या है, जन्मजात हो सकता है या अनुवांशिक। नेक्स्ट है मैन मेड। मैन मेड का मतलब क्या है, आप किस इन्वायरमेंट में रह रहे हो उस तरीके से आपका personality किस तरीके से बदल रहा है। नेक्स्ट दिया गया है कि personality जो है वो स्टेबल और कंसिस्टेंट होता है, यानी personality ज़्यादा परिवर्तन वेरिएबल नहीं होता है और कांस्टेंट होता है, यानी हमेशा एक जैसा रहता है और ये किसी सिचुएशंस के समय में ही इन्फ्लुएंस होता है, प्रभावित होता है। अगर कोई पर्टिकुलर सिचुएशन आपके सामने नहीं आ जाती जब तक, तब तक आपका personality नहीं चेंज होगा। जैसे अगर आप कूल हैं तो आप कूल ही रहेंगे, लेकिन हो सकता है शॉर्ट टर्म के लिए, कुछ समय के लिए आप गुस्सा कर सकें अगर कोई ऐसी सिचुएशन बन जाती है तो। इसीलिए कहा गया है कि जो personality होती है वो स्लो चेंज होती है। शॉर्ट टर्म में ज़्यादा तेज़ी से बदल सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में क्या है, स्लो चेंज होती है। यानी एक व्यक्ति अपनी personality को लॉन्ग टर्म में ज़्यादा परिवर्तन नहीं कर सकता, वो उसी तरीके से रहती है या स्लो चेंज होती रहती है। नेक्स्ट दिया है कि personality जो होती है वो पास्ट एक्सपीरियंस और फ्यूचर एक्सपेक्टेशन से होती हैं। नेक्स्ट है personality कई प्रकार की होती हैं, जैसे type A, type B, introvert, extrovert, proactive, reactive and positive and negative personalities. ये मैं नेक्स्ट स्लाइड में बताऊंगा आपको। नेक्स्ट है किसी भी व्यक्ति के personality को समझने के लिए हमको क्या करना होगा, उसके या बिहेवियर को समझना होगा। यानी एक पर्टिकुलर सिचुएशन में, एक गिवन सिचुएशन में एक व्यक्ति किस तरीके से बिहेव कर रहा है, ये जान के हम उसके personality को समझ सकते हैं। नेक्स्ट दिया गया है कि personality जो है परफॉर्मेंस को अफेक्ट कर सकता है। जैसे अगर कोई नेगेटिव personality का व्यक्ति है तो वो काम को अच्छे तरीके से नहीं कर पाएगा। इसी तरीके से जो personality है, जो परफॉर्मेंस है, वो भी personality को इफेक्ट कर सकती है। जैसे अगर कोई बहुत पैसे वाला व्यक्ति है तो वो मजदूरी नहीं करना चाहेगा।
नेक्स्ट है टाइप्स ऑफ पर्सनालिटीज़। देखिए, पर्सनालिटीज़ को अलग अलग बेसिस में डिवाइड किया गया है। तो पहला बेसिस है on the basis of traits, यानी लक्षण या विशेषता, या आप कह सकते हैं विशेषता के आधार पे। तो on the basis of trait में दो तरीके की personality होती है, type A personality and type B personality. Type A personality कौन होता है? जो कॉम्पिटिटिव होता है, ज़्यादा एग्रेसिव होता है, अचीवमेंट ओरिएंटेड होता है, वो टाइप ए personality होता है। टाइप ए personality के लोग कैसे होंगे? टाइम कॉन्शियस होंगे, वो हमेशा समय का ध्यान रखेंगे और समय के साथ चलना चाहेंगे, और इम्पेशेंट होते हैं, बहुत ज़्यादा उनके पास धैर्य नहीं होता है, और हाईली कॉम्पिटिटिव होते हैं और एग्रेसिव भी होते हैं, और वो एक मिनट भी रिलैक्स नहीं करना चाहते। ऐसे लोग टाइप ए personality के लोग क्या करते हैं? हमेशा मूव करते रहते हैं, हमेशा खाते रहते हैं, जल्दी में रहते हैं, जल्दी जल्दी चलते हैं और एक समय में बहुत सारे काम करना चाहते हैं। और वो जो लेज़र पीरियड होता है, काम के समय जो खाली वक्त होता है, जो फुर्सत का समय होता है, उसको वो एंजॉय बिल्कुल भी नहीं करते। और इस तरह के लोग बहुत ही कम यानी रेयरली क्रिएटिव होते हैं और जो डिसीजन होता है वो बहुत जल्दी में लेते हैं। क्यों? क्योंकि उनको हमेशा टाइम का प्रेशर होता है, लगातार उनको टाइम का प्रेशर होता है और इस तरीके के लोग अपने हेल्थ को लेके ज़्यादा परेशान रहते हैं। और ये लोग टाइप ए personality के लोग अचीवमेंट ओरिएंटेड भी होते हैं, यानी अचीवमेंट ओरिएंटेड नेचर के होते हैं। दूसरी तरफ टाइप बी personality के जो लोग होते हैं वो एग्जैक्टली अपोजिट होते हैं टाइप ए personality के। टाइप बी personality के जो लोग होते हैं वो शायद ही देखा गया है कि वो जल्दी में होते हैं, वो बहुत रिलैक्स होते हैं। देखिए, मैंने यहाँ लिखा है कि इजी गोइंग होते हैं और लेस स्ट्रेस होते हैं, स्ट्रेस बहुत कम लेते हैं और इनडिफरेंट होते हैं। इनडिफरेंट का मतलब कि अगर वो कोई अच्छा काम कर रहे हैं तो भी ये ज़्यादा खुश नहीं होते या ज़्यादा टेंशन नहीं लेते, और नहीं काम होता, काम नहीं भी हो रहा होता है तो भी वो ज़्यादा टेंशन नहीं लेते। टाइप बी personality के लोगों का ये मानना होता है कि हरी ब्रिंग्स वरी, यानी उन जल्दीबाजी का काम जो है शैतान का है, वो जल्दी काम नहीं करना चाहते, वो अपने सारे काम को आसानी से करते हैं, आराम से करते हैं और किसी भी काम को करने के लिए अपना समय देते हैं, एक प्रॉपर समय देते हैं, या किसी डिसीजन पे अगर उनको पहुंचना है, कोई डिसीजन लेना है तो उसके लिए पर्टिकुलर टाइम देते हैं। टाइप बी personality के लोग प्रेफर करते हैं क्वालिटी, ना कि क्वांटिटी। उनको क्वालिटी चाहिए, ये नहीं कि दस काम कर लिया और उसकी क्वालिटी ज़ीरो है। वो एक ही काम करना चाहते हैं लेकिन वो परफेक्शनिस्ट होते हैं, मैक्सिमम परफेक्शन के साथ वो काम करना चाहते हैं और वो भी क्रिएटिव तरीके से। और इस तरीके के लोग क्या हैं, बहुत कम स्ट्रेस लेते हैं और हेल्थ को लेके उतना प्रॉब्लम नहीं करते। अगर छोटा मोटा अगर हेल्थ में कोई प्रॉब्लम भी आ जाए तो वो परेशान नहीं होते। और टाइप बी personality के लोग अपने अचीवमेंट्स को शो ऑफ करना नहीं चाहते, वो बेवजह अपने जो भी अचीवमेंट्स हैं उनको नहीं दिखाते।
नेक्स्ट है कि on the basis of sociability and development of relation. इस तरीके में जो personality हैं दो तरीके को होती हैं, introvert and extrovert personality. Introverts का मतलब होता है कि अंतर्मुखी, जो अपने मन में बातों को रखता हो, जो लोगों के साथ शेयर ना करता हो। इस तरीके की personality को हम इंट्रोवर्ट personality करते हैं। इंट्रोवर्ट personality के लोग क्या होंगे? शाई होंगे, क्वाइट होंगे, बहुत शांत रहने वाले होंगे और इस तरीके के नेचर वाले होंगे जो लोगों से जल्दी नहीं मिलना चाहते हैं, ज़्यादा लोगों से वो बात नहीं करना चाहते और वो ऐसे लोग के साथ रहना चाहते हैं जो शांति पसंद करते हो या अकेला रहना पसंद करता हो। वो दूसरों से अलग रहते हैं। जो इंट्रोवर्ट पर्सनालिटीज़ होते हैं वो लोगों से अलग रहना चाहते हैं और इसी के कारण, यही कारण है कि वो ज़्यादा स्ट्रेस में जाते हैं और उनकी सोसाइटिकल सोसाइटिकल टेंडेंसी होती है, यानी आत्महत्या करने की जो प्रवृत्ति होती है वो अकेले रहने के कारण हो जाती है। नेक्स्ट है एक्सट्रोवर्ट। एक्सट्रोवर्ट क्या है? अपोजिट है इंट्रोवर्ट के। एक्सट्रोवर्ट का मतलब है बहिर्मुखी, यानी जो अपने एक्सप्रेशंस को शो ऑफ करे, दिखाए। तो एक्सट्रोवर्ट कौन होगा? जो ओपन हो, जो खुले विचारों का हो, आउटस्पोकन हो, lively and try to mix with as many persons as possible. जो एक्सट्रोवर्ट पर्सनालिटीज़ के लोग होते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ मिलना चाहते हैं, घुलना मिलना चाहते हैं और बात करना चाहते हैं। और एक्सट्रोवर्ट personality के लोग ज़्यादा स्ट्रेस नहीं लेते हैं, लेकिन अगर वो डिस्ट्रेस, अगर वो होते हैं, स्ट्रेस होते हैं, तो वो सिर्फ क्या हो, अकेले काम करने की वजह से होते हैं और इसकी वजह से क्या उनकी प्रोडक्टिविटी अफेक्ट करती है, यानी कि एक्सट्रोवर्ट personality के लोग अकेले रहना प्रेफर नहीं करते हैं कभी भी। नेक्स्ट दिया गया है on the basis of taking initiative. इसमें दो है, proactive and reactive. Proactive personalities कौन होती हैं? जो किसी भी प्रॉब्लम के आने से पहले ही क्या है, इनिशिएटिव ले ले, वही क्या है, प्रोएक्टिव होते हैं। और रिएक्टिव personality क्या होते हैं? वो आराम से बैठे रहते हैं, जब तक प्रॉब्लम नहीं आ जाती है तब तक तो वो बैठे रहते हैं, जैसे ही प्रॉब्लम आती है तब वो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट है on the basis of thinking. Thinking के बेसिस पे पर्सनालिटीज़ दो तरीके की होती है, पॉजिटिव पर्सनालिटीज़ और निगेटिव personality. पॉजिटिव पर्सनालिटीज़ के लोग हमेशा किसी भी इंसिडेंट, किसी भी सिचुएशन को उसका जो ब्राइटर साइड होता है, जो पॉजिटिव चीज़ें होती हैं वो देखते हैं। और पॉजिटिव जो पर्सनालिटीज़ के लोग होते हैं वो किसी भी प्रॉब्लम को एज अ अपॉर्चुनिटी लेते हैं ताकि वो उसको कर सकें। और जो पॉजिटिव personality के लोग होते हैं वो शायद ही फ्रस्ट्रेटेड फील करते हों किसी भी वर्स्ट सिचुएशन में, यानी वो ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड फील नहीं करते, हमेशा पॉजिटिव रहते रहते हैं। और पॉजिटिव personality के लोग दूसरों को अप्रिशिएट करना चाहते हैं, ज़्यादातर अप्रिशिएट करते हैं, इवन वो स्मॉल फेवर के लिए भी, अगर कोई आपके लिए थोड़ा सा भी कोई हेल्प कर देता है तो उसके लिए अप्रिशिएट ज़रूर करते हैं। और पॉजिटिव personality के लोग हार्ड वर्कर होते हैं और इस तरीके का क्रिया कॉग्नियल इन्वायरमेंट क्रिएट करते हैं कि आप आसानी से काम कर सके कोई भी चीज़। नेक्स्ट है नेगेटिव personality के लोग हमेशा प्रॉब्लम ढूंढते हैं किसी भी व्यक्ति में, किसी भी सिचुएशन में। वो इस तरीके से किसी भी प्रॉब्लम को मैग्नीफाई करते हैं, यानी कोई भी स्मॉल प्रॉब्लम भी होगा तो भी उसके लिए बहुत ज़्यादा उसको बनाएंगे, यानी कहेंगे उनकी हेल्थ थोड़ी सी भी ख़राब हो गई तो वो कहेंगे कि बहुत ज़्यादा हेल्थ ख़राब हो गई, काम नहीं कर सकते या इस तरीके का कुछ भी। और टाइप जो सॉरी निगेटिव personality के लोग बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करते हैं, चाहे भी किसी भी लोगों का किसी भी ग्राउंड पे किसी भी बेस पे क्रिटिसाइज़ करते हैं। निगेटिव personality के लोग वह काम कम करते हैं और बातें ज़्यादा करते हैं। इस तरीके के लोग क्या है, काम बहुत कम करते हैं और बातें ज़्यादा करते हैं और दूसरों को अप्रिशिएट करना बहुत ही कम करते हैं, बहुत ही कम अप्रिशिएट लोगों को करते हैं। नेक्स्ट है on the basis of attitude and behaviour personality दो प्रकार के होती हैं, dogmatic and non dogmatic. Dogmatic personality के जो लोग होते हैं वो ऑटोक्रेटिक टाइप के होते हैं, तानाशाह टाइप के होते हैं। वो क्या करते हैं, sorry persons on dogmatic personalities और are of assertive and dictatorial nature. Dictatorial का मतलब होता है मुखर, तानाशाही प्रकृति, यानी कि बहुत ज़्यादा ऑटोक्रेटिक टाइप के होते हैं, बहुत तानाशाह के लोग होते हैं। वो हार्ड लाइन अप्रोच को अपनाते हैं। हार्ड लाइन अप्रोच का मतलब होता है कट्टरपंथी दृष्टिकोण। वो सिर्फ अपनी बातों को रखना चाहते हैं, वो अपने ओपिनियंस को दूसरों पे थोपते हैं। और इस तरीके के लोग बहुत ज़्यादा इंटॉलरेंट होते हैं, यानी बिल्कुल भी किसी भी चीज़ को सहन नहीं करना चाहते, अपनी बातों को सिर्फ रखना चाहते हैं और इनफ्लेक्सिबल होते हैं, फ्लेक्सिबल बिल्कुल भी नहीं होते हैं। और इस तरीके के लोग ज़्यादा एरोगेंटली बिहेव करते हैं और नैरो माइंडेड होते हैं और स्टबर्न एटीट्यूड के होते हैं, बहुत ज़िद्दी प्रवृत्ति के लोग होते हैं, बहुत ज़िद्दी होते हैं, वो अपना काम कराना चाहते हैं। इसके अपोजिट जो नॉन डॉगमेटिक पर्सनालिटीज़ के लोग होते हैं वो कूल होते हैं, बहुत ज़्यादा कूल होते हैं और डेमोक्रेटिक होते हैं, यानी लोगों को लेकर चलना चाहते हैं, अपनी जो सोच है उसको दूसरों के साथ शेयर करते हैं, उनकी बातों को सुनते हैं और फिर कुछ काम करते हैं। इस तरीके के लोग जो हैं वो प्रिवेलिंग सिचुएशंस पे बेस्ड होते हैं, यानी जिस तरीके का सिचुएशन होता है उस तरीके से काम करते हैं और जो भी वो डिसीजन लेते हैं वो सभी की सहमति से, यानी आम सहमति से लेते हैं।
और इस तरीके के लोग जो हैं ओपन माइंड होते हैं और हमेशा प्रयास करते हैं कि जो भी प्रॉब्लम आए उसको रिजॉल्व किया जाए ग्रुप पार्टिसिपेशंस में। तो आपने पूरा पढ़ा, इस बेसिस पे ये कहा जा सकता है कि जो ऑटोक्रेटिक लीडर होगा वो ज़्यादा डॉगमेटिक personality का होगा, यानी ऑटोक्रेटिक कौन होगा, जो सिर्फ तानाशाह प्रवृत्ति को हो, अपने ही बातों को कहे, अपनी ही चीज़ों को मनवाए, वो डॉगमेटिक personality का होगा। Whereas the dog sorry democratic leaders जो होंगे वो ज़्यादातर नॉन डॉगमेटिक पर्सनालिटीज़ के होंगे। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना ना भूलें। Thank you.